हेलो welcome <clears throat> ये हमारा दूसरा वीडियो है वेव मोशन को। इससे पहले वाले में हमने एक ही में तरंग संचरण के लिए अवकल समीकरण निकाला था। अब हम आगे पढ़ते हैं। इसमें है, जिसमें हमने लिया था तरंग समीकरण जो हमने ली थी del two y upon del t two equals to v square del two y upon del x two. तो उस समीकरण का सर्वाधिक हल हम इस तरह से लिख सकते हैं, y equals to a sine omega t minus k x या y equals to a cos omega t minus k x. ठीक है, यहाँ ए ओमेगा तथा के तरंग के आयाम, कोणीय आवृत्ति एवं संचरण नियतांक हैं। यह सिद्ध करने के लिए कि उपरोक्त समीकरण दस, ये समीकरण जो हमने लिए y बराबर a sine omega t minus k x और y बराबर a cos omega t minus k x, तरंग के आयाम, कोणीय आवृत्ति एवं संचरण नियतांक है। हम इसको सिद्ध करने के लिए समीकरण दस का दूरी x तथा t के सापेक्ष हम क्या करेंगे, दो बार इसका अवकलन करेंगे। तो पहले हम लिखते हैं del y upon del t equals to a omega cos omega t minus k x. ठीक है, हमने एक बार टी के सापेक्ष में इसका अवकलन कर दिया। अब हम दूसरी बार करते हैं del two y upon del t two equals to minus a omega square sine omega t minus k x equals to omega square y, क्योंकि हमने ऊपर लिया है y बराबर a sine omega t minus k x. ठीक है, तो ये हमने दो बार टी के सापेक्ष में इसका अवकलन कर दिया। अब हम इसी तरह x के सापेक्ष में उपरोक्त समीकरण का जब अवकलन करेंगे तो हमारे पास में आएगा del y upon del x equals to minus k a cos omega t minus k x, और दूसरी बार करेंगे तो हमारे पास आएगा del two y upon del x two बराबर minus k square a sine omega t minus k x बराबर हम इसको लिख सकते हैं माइनस के स्क्वायर वाई। अतः हम लिख सकते हैं y equals to minus one upon omega square del two y del t two और y equals to minus one upon k square del two y upon del x two, या फिर हम लिखेंगे del two y upon del t two equals to omega square k square del two y upon del x two. अब चूंकि omega upon k equals to हमारे पास में होता है एन लैम्डा बराबर वी, ठीक है, तो हम लिख सकते हैं del two y upon del t two, हम लिख सकते हैं इसको, ये वाई टू नहीं है, del two y upon del t two equals to v square del two y upon del x two. यह समीकरण हमारी जो वेव इक्वेशन है, डिफरेंशियल इक्वेशन तरंग संचरण के लिए जो हमारे पास में थी del two y upon del t two equals to v square del two y upon del x two, उसके समतुल्य है। अतः हम लिख कह सकते हैं कि समीकरण दस वास्तव में समीकरण नौ का हल है, ठीक है। अब हम लेते हैं general solution of wave equation, मतलब तरंग समीकरण का सामान्य हल। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक्स दिशा में संचरित किसी तरंग को निम्न समी अवकल समीकरण में व्यक्त करते हैं। Del two y del t two equals to v square del two y upon del x two. यहाँ दूरी एक्स तथा समय टी पर तरंग का विस्थापन वाई है, ठीक है, तथा तरंग का कला वेग v है। चूँकि हम जानते हैं x तथा t दोनों स्वतंत्र चर राशियाँ हैं, इसलिए विस्थापन y इन चर राशियों के स्वतंत्र फलनों के गुणनफल के बराबर माना जा सकता है। अर्थात हम लिख सकते हैं y equals to psi x phi t। अतः दो बार हम इसका t के सापेक्ष में जब अवकलन करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, del two y upon del t two equals to psi x del two phi upon del t two. क्योंकि हमें पता है कि शाई सिर्फ एक्स का फलन है और फाई सिर्फ टी का फलन है, ठीक है, तो हम यहाँ फाई को ही अवकलन करेंगे दो बार। इसी तरह जब हम इस समीकरण का x के सापेक्ष में अवकलन करेंगे तो चूंकि फाई टी का फलन है तो ये हमारे पास इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स है, तो हम इसको शाई के सापेक्ष करेंगे, del two y del x two equals to phi t और del two psi x upon del x two. ये हो गई हमारे पास में इक्वेशन थ्री एंड फोर। अब समीकरण तीन तथा चार को समीकरण एक में रखने पर, जो हमारी समीकरण एक है del two y del t two equals to v square del two y del x two, मतलब हम तीन और चार से जैसे इसमें वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास आ जाएगा psi x del two phi t upon del t two equals to v square phi t del two psi x upon del x two. तो इसे हम लिखेंगे one upon phi t del two phi t del t two equals to v square one upon psi x equals to del two psi x upon del x two. हमने फाई की टर्म को सबको एक साथ कर लिया और फाई टी वाली और शाई एक्स वाली एक तरफ कर ली। अब उपरोक्त समीकरण में बायां पक्ष केवल टी का फलन है, जो एल एच एस से हम जानते हैं सिर्फ टी पे डिपेंड कर रहा है। इसी तरह आर एच एस हमारा कर रहा है एक्स पे डिपेंड। अतः हम दोनों तरफ के जो मान हैं उन्हें किसी नियतांक के बराबर मान सकते हैं, जैसा हमेशा करते हैं। अतः समीकरण पाँच के बाएं तथा दाएं पक्षों को हम माइनस ओमेगा स्क्वायर के बराबर लिख लेते हैं, जो कि हमारे पास एक नियतांक है। तो हमारे पास में लिखने के बाद में हम किस तरह से लिखेंगे इसको, one upon phi t del two phi t upon del t two equals to minus omega square जैसे ही करेंगे तो इक्वेशन फॉर्म में हम इसको किस तरह से लिख लेंगे, del two phi t upon del t two plus omega square phi t equals to zero, ये हमारे पास समीकरण छः हो गई। इसी तरह del two psi x upon del x two equals to omega square upon v square psi x equals to zero, ये हमारे पास में दूसरी समीकरण बन गई। अब उपरोक्त तो दोनों समीकरण सरल आवर्ती दोलक के अवकल समीकरणों के समतुल्य हैं, है ना। तो हम इसका जो एक जनरल सॉल्यूशन उसको किस तरह से लिखते हैं, phi t equals to C e to the power plus minus j omega t तथा psi x equals to D e to the power plus minus j omega upon V x और D e plus minus j upon k x, जहाँ हमारे पास में के क्या है, ओमेगा अपॉन वी, ठीक है। तो अब हमारे पास में क्या हो गया, उपरोक्त समीकरणों में नियतांक ओमेगा दोलक का कोणीय वेग है तथा ओमेगा अपॉन वी बराबर के संचरण नियतांक है, ठीक है। तो समीकरण दो में समीकरण आठ तथा नौ का व्यापक हल रखने पर हमारे पास समीकरण दो कौन सी, ये रही y equals to psi x phi t, ये हमारे पास समीकरण दो है। हमारे पास समीकरण आठ में हमने फाई टी की वैल्यू ले रखी है जो है C e to the power plus minus j omega t, और समीकरण नौ में psi x equals to D e to the power plus minus j k x. तो जैसे ही हम इन दोनों मानों को समीकरण दो में रखेंगे तो हमारे पास में जो एक जनरल सॉल्यूशन आएगा वो क्या आएगा, y equals to a e to the power j omega t minus k x, ठीक है। मतलब y equals to a e to the power j omega t और e to the power plus minus j k x. तो हम y equals to a j omega t plus minus k x, इस तरह से हमारा समीकरण एक विमीय तरंग समीकरण का जनरल सॉल्यूशन को प्रदर्शित करता है। अब चूंकि समय के व्यंजक में ऋणात्मक चिन्ह नहीं लिया जाता है क्योंकि कलाकोण ओमेगा टी समय के साथ बढ़ता है, तो हम हल में क्या लिखेंगे, y equals to a e to the power j omega t minus k x, या इसको लिख सकते हैं हम y equals to a sine omega t minus k x. चूँकि प्लस एक्स दिशा में हम तरंग संचरण को ये निरूपित करता है, किसी निश्चित अर्थात कला के लिए कलाकोण omega t minus k x नियत होता है। मतलब हम क्या लिखेंगे, omega t minus k x बराबर कांस्टेंट लिख देते हैं, जिससे कि हमारे पास में omega minus k d x upon d t बराबर जीरो आ गया। अतः तरंग वेग मतलब कला वेग हमारे पास क्या आ जाएगा, d x upon d t बराबर ओमेगा अपॉन के बराबर वी हो गया। और इसी तरह से हमारे पास में y equals to a e to the power j omega t plus k x है। तो इसी प्रकार नेगेटिव एक्स दिशा में तरंग संचरण को निरूपित करता है, ठीक है। तो इसमें हमारे पास क्या हो गया, ये ऊपर वाला जो था ये तो हमारे पास में क्या था, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में तरंग संचरण को निरूपित करता है, क्योंकि हम जानते हैं निश्चित अवस्था अर्थात कला के लिए कला कोण का मान नियत होता है, तो ये तो हमारे पास में पॉजिटिव वाला था।
अब हम जो ले रहे हैं इसी प्रकार नेगेटिव वाले, तो नेगेटिव एक्स दिशा में तरंग संचरण को ये निरूपित करता है, क्योंकि अब हम क्या लिखेंगे, d x upon d t equals to minus omega upon k, ठीक है। तो ओमेगा अपॉन के हमारे पास में क्या है, वी है। तो हम d x upon d t को किस तरह से लिख देंगे, माइनस ओमेगा अपॉन के बराबर माइनस we. तो त्रिविमीय तरंग संचरण के लिए हम किस तरह से लिख देंगे, y equals to A e to the power j omega t minus k dot r, मतलब आर प्लस दिशा में तरंग संचरण है, और दूसरा हम लिख सकते हैं A e to the power j omega t plus k dot r, ये नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में। Okay, now in next lecture we will discuss about plane progressive harmonic waves. Okay, till then thank you.